बान्दा के जम्वा गाउं से एक दिल देहला देने वाला मामला सामने आया है जहां एक पिता ने अपनी ही पुत्री की पीट पीट कर हत्या कर दी है हत्या का कारण अभी अग्यात है पुलिस ने अभियूक्त मह्मूद खान को हिरासत में ले लिया है पूरे मामले पर पुलिस का कहना है कि लड़की को घायल अवस्था में अस्पताल लाया गया था महमुद खान पुत्र स्वर्गी अली एहमद निवासी जमू अथाना तिंदवारी अपनी बेटी कुसुम बानो 22 वर्ष को लाठी डंडे से पीट कर घायल कर दिया सूचना मिलने पर मौके पर पहुँची पुलिस ने घायल को बवेरू CHC में भरती कराया जहां डॉक्टर नों ने देखते ही उसे मृत घोशित कर दिया वहीं पुलिस ने शव को पुश्ट मार्टम करने के लिए भेज दिया है घटना तिंदवारी थाने के सिमोनी चोकें दरगत कलका मंदिर गडरा नदी के पास की है इस मामले पर अपर पुलिस आधिक्शक लच्मी निवास मिश्री ने कहा कल दिनांग उन्नीश नौ दोजार रिकीस को सांग उसाड़ी शेवलेटी लड़की घायल अवस्था में मिली क्राम तोक्तिवार दौरा इसको स्काल में भठती कराया गया है जहां उसकी मिर्ट्टी हो गई है जांस में उसकी पीता दौरा थम दस्ट्रय हट्रय करना पाये गया है उसको हिरासत मिली गया है और उस्थास की जाए जाए है